हेलो दोस्तों वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल आईएम अजराज प्रजापती क्या दोस्तों आपका एडसेंस भी डिसेबल हो चुका है यूट्यूब चैनल पर आपका मॉनेट अजिसन बता रहा है डिसेबल आप परेशान हो गए हो आप बोल रहे हो मेरा करियर खराब हो गया मैंने एक साल से काम कर रहा हूँ मैं तीन साल से काम कर रहा हूं मेरा एडसेंस हो गया है डिसेबल आप मैं क्सकिद्व हो चुका है तो इनेबल हो जाएगा लेकिन आपको रिजन बता देता हूं कि एड्सन डिसेबल होने के चार रीजन है सबसे पहला आपको यह रीजन देखने को मिलेगा बीटा इस्टुडियो में यू आपको यह देखेगा यू है अल्रेडी है एकाउंट तीसरा आपको यह देखेगा जो आप देख सकते हो एरर आ रहा होगा और फोर्थ नंबर का आ प्रॉब्लम हो रहा होगा तो अगर यह चारों की चारों प्रॉब्लम अगर आपके साथ हो रही है आप परेशाल हो चुगे हो तो टैंसल लेने की बात नहीं है आज की वीडियो में मैं आपको लाइफ प्रूफ करके दिखाऊंगा और आपका एड्सेंस को डिसेबल से रि वीडियो को मिस मत करना ध्यान से देखना अगर आपका भी एड्सेंस डिसेबल होगा तो इनेबल हो जाएगा चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बेना टाइम वेट्स किये दोस्तों जैसे कि देख सकते हो मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आ चुका हो यह मेरे सब्सक् इसका मतलब क्या होता कि आपने एक एड्सेंस यह वाली जीमेल आईडी से बना के रखा था और अपने दुबारा यही जीमेल आईडी यूज करके आपने एक और एड्सेंस बना दिया है इसी के करन आपका एड्सेंस हो गया है डिसेबल तो यह ओप्सन बोलता कि अगर email ID जो होती है, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होती, किसी को पता नहीं होती, कोई password भूल जाता है, किसी को याद नहीं होती है, तो हमें क्या करना है, हमें एक new email ID बनानी होगी, और new email ID बनाने के बाद, लेकिन कैसे करना है मैं आपको सारी प्रोसेस बता देता हूं वीडियो को पूरा देखना वरना आपको पता नहीं चलेगा यह तो को मेरी यूट्यूब अपको करना हम को यह सबको करना है तो नियूब करना है इसे अपने अपने अज्स में कभी बनाया ना हो एसी अपने इमेल अडि बनानी और दूसरी बात हो दिया कि आपको नियूब बना लेनी है और उसके बाद आपको चले जाना आपके बीटा स्टूडियो में जाओंगे तो आपके सामने ऐसा अप्सवन आ रहा होगा कि आपका स्टेप complete है आपका second step में आपको error दिख रहा है और third number का जो आपका है get review में जा रहा है लेकिन हमको solve करना यह error यह जो error आ रहा है तो हमें क्या करना है fix in absence लिखा है इसके उपर आपको कर देना है click click करोगे आपके सामने यह pop-up खुलेगा तो आपको बीच में यहां लिख रहा हो है तो इसके बार click करोगे तो आपके सामने तीन option आ जाएंगे तो यहां पुछेंगे yes I have an exiting account I don't have an exiting account और तीसरा है I don't know तो आपको यहां क्या करना है I know I don't have any exiting account यानि आपको यह new account create करना होगा तो आपको second email ID बना लेना एक अलग नाम से और एक फ्रेस मॉबाइल नमबर से फिर उसके बाद आपको यह option पूछेगा तो आपको यहां कौन सी email ID चूज करनी है जो आपने new बनाई है आपकी जो YouTube की email हो आपको चूज नहीं करनी है आपको यह select करना है new email ID से आपको create adsense बनाना है तो आपको new email ID यह वाली है तो थर्ड नमबर बे इसके मैं कर देता हूं क्लिक इसके उपर जैसे मैं क्लिक करूंगा हमारे यह process देखो शुरू हो जाएगी process होने के बाद आपको यह adsense में ले जाएगा adsense में ले जाने के बाद आपको यह पूचेगा आपका देखो यह वाला जो है यूटूब का URL यह आ चुका है ठीक है उसके बाद नीचे आप देखोगे तो यह adsense पर अभी देख लेना है Google adsense पर हम आ चुके है Google adsense पर आने के बाद आपको यह जो get start option आएगा इसके कर देना है आपको क्लिक इसके अपर जैसे क्लिक करोगे आपके सामने यह new dashboard यह खुल जाएगा आप देख सकते है यह new dashboard अभी search ले रहा है search लेने के बाद आपके सामने यह new dashboard खुल जाएगा अभी name में तो आपको यह यूट्यूब चनल का नाम नहीं डालना है जो आपका नाम है यहाँआ डालना है और दूसरा नम डालना है और फिर उसके बाद् Egis oike वाम इन्टरहस को कर दोगे तो आपको आपको करके नहीं दिखा देता नहीं यह तोगो सब्alted वेट करना है एक मिनिट करोगे यह अग्याश्य है आपको बैक लिजाएगा अब नहीं करना यह थोड़ा पर पैसरी ज्जादा आच्छा रहेगा को अपिर रिफ्रेश होगा होंने के बाद हमको यह डायरेक्ट wow क्या दिखाते हैं दिखू हमारा यहίαं बीटविटविटो ऑपन हो रहा है पर आपके सामने यह वाला लिखा हुआ आजाएगा this नोट d even for monetization तो आपको About ten नहीं लेना है आपको करेंद लेना है 12 गंडे तक बार्रे कर बारा 104 ऊविए के लिए यह होने के लिए आपका यह दो घंटे में भी हो सकता है चार घंटे में भी हो सकता है तो आपको यहां क्या करना है वेट करना है बारा घंटे तक वेट करो उसके बाद हम हम मिलते हैं आपको 12 गंटे के बाद दोस्तों अभी मुझे लगबग 10 गंटे हो चुके और 10 गंटे के बाद मैंने यूट्यूब चैनल को उपन कर लिया है अब मैं आपको लाइफ प्रूफ यहां दिखाता हूं कि हमारा एर्शन जो डिसेबल था वो फाइनली यहां इनेबल हो चुका है आप देख सकते हैं हमको एरर आ रहा था पहले है अब यहां दोको साइन अप फोर गूगल एर्शन सक्सेस्फुली यूव अपका फाइनली एर्शन सेकाउंट है सक्सेस्फुल लिंक हो चुका है अब मैं आपको यहां पर देखो इस पर इसके क्लिक करता हूं और यहां सेटिंग पर क्लिक करते था हूं सेटिंग पर क्लिक करने के बाद स्टेटरने स्टेटरने स्टेशन फीचर्स पर करता हूं क्लिक जैसी इसके पर क्लिक करूंगो तो आप देख सकते हो पहले यहां डिसेबल लिखा हूँ आ रहा था अब आपको यहां लिखा रहा हुँ मैं और यहां साइन अप कर देता हूँ यहां मैं जासी साइनिंग करूंगा अभी आप देख लेना यह थोड़ी लेता है यहां थोड़ा टाइम तको देना ही होगा थोड़ा दोगे उसके बाद आपका एड़ असन सक्सेशफ़ ली लॉग इन हो जाएगा ठीक है यह लोग इन हो चुका है आपके सामने एडसन फाइनली एक्टिव होकर यह एक्टिव हो चुका है यानि आपका एडसन जो डिसेबल दा यहां फाइनली आपका एडसन डिसेबल से इनेबल हो गया है आप यहां भी देख सकते हो यह अंडर रिवीव में चला गया और यहां ब डिसेबल हुआ है तो इसी प्रोसेस को आप एक बार फिर से देख लेना अगर समझ में ना आया हो आपका एड़सन डिसेबल हो जाएगा दोस्तों यह वीडियो उन लोगों के लिए जिनका एड़सन डिसेबल हो गया है वो परेशान है उनको पता नहीं चल रहा है कैसे करना ह तो वीडियो को ध्यान से देखना पूरी प्रोसेस मैंने बता दिये अगर वीडियो समझ में ना आईयो तो बापिस जा के एक बार देख लेना ध्यान से देखोगे ध्यान से काम करोगे तो आपका एड़सन डिसेबल से इनेबल हो जाएगा उम्मित करता हूं दूस्तों आ अब तक लिए जैहिन और वन्दे मात्रम